दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी पसंदीदा टीम इस साल का आईपीएल जीते तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों 2021 का आईपीएल जैसे जैसे अपने अंतिम चरण पर पहुंचता हुआ नजर आ रहा है, वैसे वैसे इस आईपीएल का रोमांच और भी ज्यादा बढ़ता जा रहा है। जहां पहले तीन टीमें चेन्नई, बेंगलुरु और दिल्ली क्वालिफाई कर चुकी हैं, वहीं चौथे पायदान पर कोलकाता की टीम ने अपनी जगह पक्की करते ही Play-Off में जगह बना ली है। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं मौजूदा अंक तालिका के बारे में, लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है इस साल का आईपीएल कौन सी टीम जीतेगी, नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों बता दें, इस पूरे सीजन में सबसे शानदार प्रदर्शन कर रही दिल्ली कैपिटल्स की टीम पहले पायदान पर मौजूद है, जिन्होंने अपने 14 मुकाबलों में से 10 मुकाबलों में जीत हासिल की है और 20 अंक प्राप्त कर लिए हैं। वो Play-Off में अपनी जगह बनाने वाली दूसरी टीम बनी थी। बता दें उनका मौजूदा नेट रन रेट है प्लस जीरो पॉइंट फोर एट। वहीं दोस्तों दूसरे पायदान पर चेन्नई सुपर किंग्स की टीम मौजूद है, जिन्होंने अपने 14 मुकाबलों में से 9 मुकाबलों में जीत हासिल करके 18 अंक प्राप्त किए थे और चेन्नई सुपर किंग्स की टीम पहली ऐसी टीम बनी थी जिन्होंने Play-Off में अपनी जगह पक्की कर ली थी। बता दें उनका मौजूदा नेट रन रेट है प्लस जीरो पॉइंट फोर फाइव। बता दें रविवार को चेन्नई और दिल्ली की टीम आपस में भिड़ती हुई नजर आएंगी पहला क्वालिफायर खेलने के लिए। वहीं दोस्तों अपने आखिरी मुकाबले में एक शानदार जीत हासिल करके रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की टीम तीसरे पायदान पर मौजूद है। बता दें बेंगलुरु ने अपने 14 मुकाबलों में से 9 मुकाबलों में जीत हासिल करके 18 अंक प्राप्त किए हैं। उनका मौजूदा नेट रन रेट है माइनस जीरो पॉइंट वन फोर। वहीं दोस्तों चौथे पायदान पर अपनी जगह पक्की करने के साथ साथ Play-Off में अपनी जगह पक्की कर ली है कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम ने, जिन्होंने अपने 14 मुकाबलों में से 7 मुकाबलों में जीत हासिल की है, जिसके दम पर वो 14 अंक प्राप्त करने में कामयाब रहे हैं और अब वो सोमवार को बेंगलुरु के खिलाफ एलिमिनेटर मुकाबला खेलेंगे। बता दें उनका मौजूदा नेट रन रेट है प्लस जीरो पॉइंट फाइव एट। वहीं दोस्तों इसके पांचवें पायदान पर मुंबई इंडियंस की टीम ने अपने हाथ सफर समाप्त किया। उन्होंने अपने 14 मुकाबलों में से 7 मुकाबलों में जीत हासिल करके सिर्फ 14 अंक ही प्राप्त किए हैं। उनका नेट रन रेट इस मुकाबले में कुछ हद तक बड़ा था, लेकिन वो इतना काफी नहीं था कि उनकी Play-Off में जगह बनाने में मदद कर सके। बता दें उनका नेट रन रेट था प्लस जीरो पॉइंट वन वन। इसके बाद दोस्तों छठे पायदान पर पंजाब किंग्स की टीम ने अपने आईपीएल का सफर समाप्त किया, जिन्होंने अपने 14 मुकाबलों में से 6 मुकाबलों में जीत हासिल करके 12 अंक प्राप्त किए हैं। बता दें उनका नेट रन रेट है माइनस जीरो पॉइंट जीरो जीरो one. इसके बाद दोस्तों सातवें पायदान पर राजस्थान रॉयल्स की टीम मौजूद थी, जिन्होंने अपने 14 मुकाबलों में 5 मुकाबलों में जीत हासिल करके 10 अंक प्राप्त किए हैं और आखिरी के 2 मुकाबलों में 2 शर्मनाक हार का सामना करके अपने आईपीएल का सफर यहीं पर समाप्त किया। बता दें उनका मौजूदा नेट रन रेट है जो कि सबसे ज्यादा खराब था माइनस जीरो पॉइंट नाइन नाइन। वहीं आखिरी पायदान पर हैदराबाद की टीम मौजूद थी, जो सबसे पहले Play-Off की दौड़ से बाहर हुई थी। उन्होंने अपने 14 मुकाबलों में से 3 मुकाबलों में जीत हासिल की थी, जिसकी वजह से वो सिर्फ 6 अंक ही प्राप्त कर पाए थे। उनका ये साल अब तक का सबसे निराशाजनक साल रहा है। बता दें उनका नेट रन रेट काफी ज्यादा शर्मनाक था, जो कि था माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव फोर। दोस्तों, अगर अंक तालिका की बात की जा रही है तो सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाजों की अंक तालिका की भी बात की जाएगी। इसमें सर्वश्रेष्ठ पायदान पर पंजाब के कप्तान के राहुल मौजूद हैं। उन्होंने अपने तेरह मुकाबलों में शानदार बल्लेबाजी करते हुए छह सौ छब्बीस रन बनाए, जिसकी वजह से वो अब तक ऑरेंज कैप के हकदार बने हुए हैं। वहीं दोस्तों, दूसरे पायदान पर फाफ डु प्लेसिस मौजूद हैं, जिन्होंने अपने चौदह मुकाबलों में पाँच सौ छियालीस रन बनाने में कामयाब रहे हैं। उनके पास दो अच्छे मौके मौजूद हैं, जिनमें वो शानदार बल्लेबाजी करके ऑरेंज कैप अपने नाम कर सकते हैं। वहीं दोस्तों, गेंदबाजी की अगर बात की जाए तो पूरे सीज़न में सबसे शानदार गेंदबाजी करने वाले गेंदबाज रहे हर्षल पटेल, जिन्होंने अपने चौदह मुकाबलों में से तीस विकेट अपने नाम किए हैं। इसकी वजह से वो पूरे सीज़न पर्पल कैप उनके नाम रहा। बता दें, उनके आसपास भी कोई गेंदबाज नहीं मंडरा रहा है, क्योंकि दूसरे पायदान पर मौजूद आवेश खान ने चौदह मुकाबलों में शानदार गेंदबाजी करते हुए बाईस विकेट अपने नाम किए हैं और वो हर्षल पटेल से आठ विकेट दूर हैं और उनके पास भी दो मौके हैं जिनमें वो शानदार गेंदबाजी करने में कामयाब रहे तो पर्पल कैप उनके नाम रह सकेगी। लेकिन दोस्तों, मौजूदा अंक तालिका को देखकर आप सभी को क्या लगता है, इस साल कौन सी टीम आईपीएल का खिताब जीतने में कामयाब रहेगी? नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ऐसी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।